हेलो फ्रेंड्स, आज का legal dictation 80 word पर मिनट की गति से बोला जाएगा। सो चलिए दोस्तों, dictation स्टार्ट होगा पाँच सेकेंड बाद। स्टार्ट। प्रत्यर्थी ऑब्लिक वादियों ने अन्य बातों के साथ साथ यह कथन करते हुए हकदारी और कब्जे की घोषणा के लिए एक सिविल वाद फाइल किया था कि वाद पत्र की अनुसूची एक में उल्लिखित संपत्ति वादी संख्या एक और दो के पिता और वादी संख्या तीन के पति स्वर्गीय मनछर पुत्र आयतवा ओराव की स्वअर्जित संपत्ति है, जिसमें उन्हें सरगुजा बंदोबस्त द्वारा रैयती अधिकार मंजूर किए गए हैं और इसके संबंध में प्रतिवादी संख्या एक के पिता को उसके कुटुंब के भरण पोषण के लिए कृषि संबंधी कार्य के लिए अनुज्ञप्ति दी गई थी। फुल स्टॉप। इसके पश्चात प्रत्यर्थी संख्या एक के पिता की मृत्यु हो गई और तब प्रत्यर्थी संख्या एक ने अनुज्ञप्ति को जारी रखने का अनुरोध किया, जिसके लिए अनुज्ञात कर दिया गया था और उक्त भूमि को जब भी उसे वापस मांगा जाए कॉमा वापस करने के लिए कहा गया था कॉमा तथापि कॉमा इसके पश्चात प्रतिवादी संख्या एक ने राजस्व अभिलेखों में अपना नाम दर्ज करा लिया कॉमा जिसके कारण वर्तमान वाद फाइल किया गया और जिसमें प्रतिवादियों के विरुद्ध एक पक्षीय कार्यवाही की गई। फुल स्टॉप। वादियों ने अपने कथन के समर्थन में तीन साक्षियों अर्थात भंगली कोष्टक स्टार्ट पी डब्ल्यू वन कोष्टक क्लोज कॉमा फुलवसिया कोष्टक स्टार्ट पी डब्ल्यू टू कोष्टक क्लोज और रामचरण कोष्टक स्टार्ट पी डब्ल्यू थ्री कोष्टक क्लोज की परीक्षा कराई। फुल स्टॉप। प्रतिवादी संख्या एक ने वाद पत्र में किए गए कथनों से इनकार किया और अपने हक में प्रतिकूल कब्जे का अभिवचन किया। फुल स्टॉप। यद्यपि विचारण न्यायालय ने अभिलेख पर के मौखिक और दस्तावेजी साक्ष्य का मूल्यांकन करने के पश्चात यह निष्कर्ष निकाला कि वाद अंतर्गत संपत्ति स्वर्गीय मनछर पुत्र आयतवा उरांव की स्वअर्जित संपत्ति है और यह संपत्ति वादियों को उत्तराधिकार में मिला है। तथापि कॉमा यह भी अभिनिर्धारित किया कि वादी प्रतिवादी संख्या एक के पिता के हक में अनुज्ञप्ति की मंजूरी को साबित करने में विफल रहे हैं और इसलिए वाद खारिज कर दिया। फुल स्टॉप। वादियों द्वारा अपील न्यायालय में अपील फाइल किए जाने पर प्रथम अपील न्यायालय ने वाद भूमि पर वादियों के हक की पुष्टि की। तथापि कॉमा यह अभिनिर्धारित किया कि अनुज्ञप्ति मौखिक हो सकती है और संपत्ति अंतरण अधिनियम कॉमा अठारह सौ बयासी की धारा 117 लागू होती है और यह भी निर्धारित किया कि कृषि संबंधी अनुज्ञप्ति को धारा 117 के उपबंध लागू नहीं होते हैं। फुल स्टॉप। प्रतिवादी संख्या एक द्वारा प्रथम अपील न्यायालय के निर्णय और डिक्री को आक्षेपित करते हुए द्वितीय फाइल की गई, जिसमें विधि का सारभूत प्रश्न विरचित किया गया है कॉमा जिसका निर्णय के आरंभिक पैरा में उल्लेख किया गया है। फुल स्टॉप। अपील खारिज करते हुए कॉमा स्टॉप। दोस्तों, डिक्टेशन अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।